अगर मेडिसिन्स और हेल्थ से रिलेटेड आप इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को knowledge 4 care.
तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Allen A fourteen hair scalp relief drop के बारे में। अब इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या साइड इफेक्ट है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो ये आपको 170 में 30 एम एल ड्रॉप मिल जाता है। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ती रहती है, तो जो आज की प्राइस है वो उधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है एलन वालों का है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस एलन ए फोर्टीन को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको आप कोई भी लोकल होम्योपैथिक जो मेडिकल स्टोर होते हैं ना, वहाँ से खरीद सकते हो, क्योंकि ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है। और अगर आपको नहीं मिलता है तो आप इसको गूगल पर जो है ऑनलाइन सर्च कर लीजिएगा, बहुत सारी फार्मेसी वेबसाइट इसको सेल करती हैं। अब बात करें इसके कंपोजिशन के बारे में, इस एलन ए फोर्टीन में क्या-क्या है, तो देखिए इसमें बहुत सारे होम्योपैथिक इंग्रेडिएंट हैं जो कि आप खुद स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हम बात करें इसके फ़ायदे के बारे में, तो देखिए ये नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा, Allen A fourteen hair scalp relief drop, मतलब ये scalp और बालों से संबंधित आपको बहुत फ़ायदा करेगा। मतलब scalp और बालों से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है, बीमारी है, तो उसके लिए ड्रॉप बनाया गया है। जैसे कि आपके बाल झड़ते हैं, बहुत ज़्यादा बाल झड़ते हैं, तो उसमें ये मदद करता है आपके बालों को रोकने में। इसके अलावा नए बाल जो आ रहे होते हैं उनकी ग्रोथ करने में ही काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा अगर आपको scalp में itching होती है, खुजली होती है, या फिर dandruff है, या फिर जो scalp होती है हमारी सर की जो चमड़ी जो होती है उसमें रेडनेस जैसा आ जाता है, scalp में लाल लाल चकत्ते जैसा बन जाता है, तो उसमें ये A14 Hair Drop फ़ायदेमंद होता है। अब इसके अलावा देखिए खुजली हो रही है सर में, eczema है, उसमें फ़ायदा करता है ये, और आपके बालों को चमकदार बनाने में भी मदद करता है। इसके अलावा देखिए आपके जो, अ, बालों की जो जड़ है ना, उनको ही मजबूत करने में मदद करता है, आपके हेयर फॉलिकल्स को मजबूत करता है, जिससे कि आपके बाल झड़े नहीं और नए बाल जल्दी आए, और आपकी scalp को जो है हेल्दी रखने में मदद करता है। तो देखिए अगर आपकी scalp helthy रहेगी ना, तो आपके बाल भी हेल्दी रहेंगे। तो ये इसके मेन फ़ायदे हैं जो कि आपके बालों के लिए काफ़ी अच्छा जो है ये एलन A14 ड्रॉप है। अब डोज के बारे में बात करें तो देखिए 4 से 6 बूंद आप एक दिन में 3 बार तक ले सकते हैं, और इसको करीब आधे कप पानी में डालकर, 4 से 6 बूंद आधे कप पानी में डालकर आप इसको ले सकते हो। अब इसको खाना खाने के पहले, खाना खाने के बाद कभी भी ले सकते हो, बस आधा घंटे का डिफरेंस होना चाहिए। अब इधर देखिए, अ, मेल फीमेल सभी ले सकते हैं, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन ज़्यादा छोटे बच्चों के लिए ये नहीं है, बड़े बच्चे ले सकते हैं, वो भी 2 से 4 ड्रॉप, 2 से 4 ड्रॉप 3 बार तक वो ले सकते हैं। अगर बच्चों में कोई बीमारी की वजह से बाल झड़ रहे हैं तो उस कंडीशन में बच्चे को दिया जा सकता है, लेकिन ज़्यादा छोटे बच्चों को नहीं देना है। अब इसको कब तक जो है लेना होता है तो देखिए ये तो डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर, आपको कितनी समस्या है। तो कम से कम आप इसको एक से तीन महीने तक लेकर देखें बेस्ट रिजल्ट के लिए। और प्रॉब्लम ज़्यादा है तो आप इसको लंबे समय तक भी ले सकते हैं, लेकिन लंबे समय तक लेना है तो एक बार डॉक्टर से सलाह कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा। बाकी इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप लंबे समय तक ले सकते हैं। और साइड इफेक्ट जैसे कि मैंने बताया कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ, कुछ आपको साइड इफेक्ट इसका मिलता है देखने को। अगर आप इसको लेते हो तो आप इसको लेना बंद कर सकते हैं या फिर डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। आप कोई दूसरी मेडिसिन आपकी पहले से चल रही है तो उसके साथ ले सकते हैं या नहीं तो बिल्कुल ले सकते हो, चाहे वो एलोपैथिक हो, होम्योपैथिक हो या आयुर्वेदिक हो, कोई भी मेडिसिन आपको बंद करने की ज़रूरत नहीं है। अब रिजल्ट कब तक मिलेगा, फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा, तो देखिए ये भी डिपेंड करता है आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर, आपको कितनी समस्या है। तो कम से कम आप इसको एक महीना ज़रूर लेकर देखें, एक महीने में ज़रूर कुछ ना कुछ फ़ायदा तो आपको मिलेगा। तो देखिए रिजल्ट हर किसी को अलग-अलग मिलता है, सभी को एक जैसा फ़ायदा नहीं मिलता है। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा, अगर आप ये ड्रॉप लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, इसके अलावा junk food, fast food, oily खाना, मीठा, ये सब बंद कर दें, ये सब हेल्थ के लिए बेकार होता है। आप हेल्दी डाइट लें, एक हेल्दी लाइफस्टाइल रखें, फल फ्रूट्स लें, उसका जूस ले सकते हैं, स्ट्रेस ज़्यादा ना लें। इसके अलावा एक दिन में सात से आठ घंटे की नींद लेना ज़रूरी है। और देखिए अगर आपके बाल डीएचटी का कारण झड़ रहे हैं, जिसको बोलते हैं डाईहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन या फिर एंड्रोजेनेटिक एलोपेसिया, तो केवल उसमें ये हेयर ड्रॉप काम नहीं करेगा, उसके साथ इसके साथ साथ बहुत सारी टैबलेट भी लेना पड़ती है। और कई बार जो पीआरपी डर्मा रोलर जो होता है वो भी हमको सर पर कराना रहता है, और जो कि करते हैं डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर करते हैं। तो इधर देखिए थोड़ी बहुत आप एक्सरसाइज भी करते रहें, योगा करते रहें, इससे भी फ़ायदा मिलता है। तो ये मेरी आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इस L N A fourteen scalp hair relief drop को लीजिए, तो आपको अच्छा जो है रिजल्ट मिलेगा और जल्दी मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है। और अगर आपको इस टाइप से और भी वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge4 care.